हालो स्टूडेंट्स इस यार नियू ड्रॉइंग एक्टिविटी पेपर फोल्डिंग बर्ड के लिए हम कोई भी एक पेपर यूज करेंगे जैसे मैंने यह पेपर यूज किया है और सबसे पहले हम इसे एक स्क्वायर शेप कट कर लेंगे स्क्वायर शेप कट के से करेंगे आप एक ट्रेंगल की तरफ इसे फोल्ड कर लेंगे देन मैं इसे साइट का एक्स्टा जो पेपर है वो कट कर दूँ है इवेन अगर आपके पास कोई भी और गयामी शीट है आप वो भी यूज कर सकता है लैक डिस अब वही सीम जो ट्रैंगल फोल्ड था था इसका हम इसे एक ट्रैंगल फोल्ड देंगे प्प्रैंगल फोल्ड देने के बार हम इसे नीचे की तरफ से इकुली इस तरह से फोल कर देंगे इकोल फोल्ड करने के बार जब आपने यह फोल्ड किया आप यह वाली साइट से भी हम इसे अपर पोशन में इस तरह से फोल्ड करेंगे और जो यह सेकंड वाला पार्ट है आपका दिस साइट यह हम नीचे की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे लाइक दिस जो हमने यह तीनों फोल्ड कर लिए अब हम इसे टर्न कर देंगे टर्न ओवर करने के बाद आप देख रहे हैं एक पीक चो है बर्ड की वो पीक इस तरह से निकल रहे हैं यहां से और बस अब हम इसे एक सर्कल देंगे और सर्कल को ब्लाक कलर से फिल कर देंगे और यह पेपर फोल्डिंग बर्ड इस रेडी थैंक यू